Hello everyone, welcome back to Commerce Room. This is Priya here, educator. तो स्टूडेंट्स यूटिलिटी एनालिसिस के ऊपर ही हमारी सेकंड क्लास है। बेसिक कॉन्सेप्ट इसका हम लास्ट वाली क्लास में डिस्कस कर चुके हैं। तो आज हमने डिस्कस करने हैं इसके लॉ, यूटिलिटी एनालिसिस के लॉज के बारे में बात करेंगे। तो इसमें सबसे पहला जो लॉ आता है आपका डीएमयू आता है, ठीक है, एंड then equi marginal utility. अगर आपने लास्ट क्लास को नहीं देखा अभी तक तो प्लीज़ उसको एक बार ज़रूर देखिएगा एंड देन इस क्लास को अच्छे से आप समझिएगा। तो डीएमयू क्या होता है? डीएमयू यूटिलिटी एनालिसिस का फाउंडेशन स्टोन है। ये हम अपने डेली एक लाइफ में एक्सपीरियंस करते हैं इस चीज़ को कि अगर हम आ, कुछ ना कुछ चीज़ को, कोई भी चीज़ हो सकती है, रेगुलर बेसिस पर अगर हम उसको यूज़ करते जा रहे हैं, उससे जो मिलने वाली यूटिलिटी है वो हमारी कम होती जाएगी, हम उससे थोड़ा सा बोर हो जाएँगे। अगर हम खाने की बात करें, हमें भूख लगी है तो जो पहली रोटी से हमें यूटिलिटी मिलने वाली है वो हमें सेकंड या थर्ड रोटी से नहीं मिलेगी या फोर्थ रोटी से नहीं मिलेगी। क्यों? क्योंकि उस टाइम पे आपकी जो भूख है वो मिट चुकी है। वही पहले रोटी पे जो खाना टेस्टी लग रहा था अभी वो थोड़ा सा एवरेज सा भी लग सकता है हमें। तो यही हमारा डीएमयू का लॉ कहता है कि जैसे जैसे आप और यूनिट्स लेते जा रहे हो, सक्सेसिव यूनिट्स को लेते जा रहे हो, आपकी जो एमयू है, मार्जिनल यूटिलिटी है, वो आपकी डिक्रीज होती रहती है, ठीक है। तो डीएमयू के बारे में यही कहा गया है कि as consumer increases the consumption of any commodity, बाकी चीज़ों को अगर हम इक्वल रखते हैं, बाकी चीज़ों में अगर हम चेंज नहीं लेके आते हैं, तो आपकी जो डीएम मार्जिनल यूटिलिटी है उन चीज़ों से मिलने वाली वो क्या कर जाती है, डिक्लाइन कर जाती है। The more we have a thing the less we want the additional increment of it. अगर हमारे पास पहले से बहुत सारी चीज़ें हैं तो प्रेजेंटली हमें और चीज़ें नहीं चाहिए होती हैं, हम उसकी डिमांड नहीं करते हैं। We want not to have the additional incremental of it. अगर सपोज आपके पास अभी बहुत सारे कपड़े हैं, अभी आप और नहीं परचेज करना चाहते, क्यों? क्योंकि आपके पास ऑलरेडी बहुत ज़्यादा है, तो आप एडिशनल वांट नहीं चाहते। क्यों? क्योंकि आपकी जो यूटिलिटी है वो डिक्लाइन हो चुकी है। या किसी ड्रेस को आप बहुत बार वियर कर चुके हो, ठीक है, आपको वियर कर, आपने जब पहली बार वियर करी थी आपको बहुत सारे कॉम्प्लीमेंट्स मिले थे गुड लुकिंग के, ठीक है, तो अभी जो आप उसको बहुत बार वियर कर चुके हो, अभी आपको जो, जो यूटिलिटी उससे मिलेगी फिफ्थ बाय फिफ्थ टाइम पे पहनने की, वो आपको वो नहीं मिलेगी जो आपको फर्स्ट टाइम पे मिली थी। क्यों? क्योंकि अब उसकी जो आपको जो खुशी मिलती थी उसका जो लेवल है वो डिक्लाइन हो चुका है, अब आपको इतनी अटैचमेंट नहीं है। तो जैसे जैसे आप चीज़ों को ज़्यादा ज़्यादा कंज्यूम करना शुरू कर देते हो तो आपको उससे मिलने वाली जो यूटिलिटी है वो क्या कर जाती है, डिक्लाइन कर जाती है। ओके, देन क्या कह रहे हैं आगे, डेफिनेशन से यही पता चलता है हमें कि जैसे अगर कोई गिवन टाइम में कोई कंज्यूमर कंज्यूम कर रहा है कमोडिटीज़ को, at a given time when we go on consuming the additional units of a commodity, marginal utility her successive unit से हमें जो मिलती है, अदर थिंग्स को अगर हम इक्वल रखते हैं तो आपका जो डीएमयू है, आपके डीएमयू कह रहे हो, जो मार्जिनल यूटिलिटी है वो डिमिनिश हो जाती है। ठीक है, हाँ जी। आगे बात कर रहे हैं उसकी अजम्पशंस के ऊपर। अजम्पशंस क्या कहते हैं, हर एक लॉ की अजम्पशंस कुछ ना कुछ होती हैं, ठीक है, कुछ कंडीशंस होती हैं जिसको हम अजम्पशंस कह देते हैं कि अजम्पशंस है लॉ की। तो every law contains a clause other things being equal. Law of जो हमने डिमांड पढ़ा था उसमें भी हमने अगर प्राइस की बात करी थी तो बाकी चीज़ों को कांस्टेंट रखा था, यहाँ पर भी हम बाकी चीज़ों को कांस्टेंट रखने वाले हैं। तो मेन अजम्पशंस कौन कौन सी है? सबसे पहले utility can be measured in the cardinal number system. Utility को हम कार्डिनल नंबर सिस्टम में मेजर कर सकते हैं। One two three four five. Satisfaction को आप one two three four five utils में मेजर कर रहे हैं। ये पहली सबसे कंडीशन है यूटिलिटी एनालिसिस। यूटिलिटी को एनालाइज करने की सबसे पहली कंडीशन क्या है? Cardinal number. Then marginal utility of money remains constant. जो मार्जिनल यूटिलिटी पैसे को लेके है वो हमारी चेंज नहीं होती, वो कांस्टेंट रहने वाली है। हर एक कमोडिटी इंडिपेंडेंट है, मार्जिनल यूटिलिटी हर एक कमोडिटी की इंडिपेंडेंट है, अलग अलग मिलेगी मार्जिनल यूटिलिटी। इंडिविजुअली बात करेंगे हर कमोडिटी की। अगर आप दो चीज़ें ले रहे हैं, दोनों की मार्जिनल यूटिलिटी को हम अलग अलग देखेंगे। Every unit of a commodity being used is of the same quantity, quality and size. जितनी भी यूनिट्स आप कमोडिटी की कंज्यूम कर रहे हो वो सेम क्वालिटी सेम साइज की होनी चाहिए। जो पहली बार लिया है वही दूसरी बार लेना है, वही तीसरी बार लेना है, ठीक है। अगर हम रोटी की बात कर रहे हैं तो जो बंदा पहले रोटी बना रहा है वही सेकंड रोटी आपको खिलाएगा, वही थर्ड रोटी खिलाएगा, क्योंकि हर एक रोटी, हर एक को रोटी बनाने का अपना एक अलग अलग तरीका होता है। किसी की छोटी होती है, किसी की बड़ी होती है, किसी की मोटी होती है, किसी की पतली होती है। तो यही कह रहे हैं कि क्वालिटी जो है वो सेम होनी चाहिए। अगर हम पेन की बात कर रहे हैं तो अगर आपने पहले बॉल पेन यूज़ किया तो आप बॉल पेन ही यूज़ करोगे कॉन्टिन्यूसली, एंड अगर आपने जेल किया तो आप जेल करोगे, तो सेम होनी चाहिए। There is a continuous consumption of a commodity. Commodity को हमने कॉन्टिन्यूस कंज्यूम करना है, तभी तो हम उस चीज़ से ज़्यादा जल्दी बोर होएँगे। बोर होने का मतलब हमारी जो यूटिलिटी है, मार्जिनल यूटिलिटी है, वो क्या करेगी, डिक्लाइन करेगी। Suitable quantity of a commodity is consumed. जो हमने क्वांटिटी कंज्यूम करनी है वो सूटेबल होनी चाहिए हमारी।
हमारे टेस्ट के according. There is no change in the income of a consumer. Income हमारी सेम रहेगी, इनकम में कोई चेंज नहीं आएगा, प्राइसेस में कोई चेंज नहीं आएगा और सब्सिट्यूट के प्राइसेस में कोई चेंज नहीं आएगा, कंज्यूमर के टेस्ट में कोई चेंज नहीं आएगा, करेक्टर में कोई चेंज नहीं आएगा, fashion habits of a consumer, ये सारी चीज़ें जो है वो लॉ की अजम्पशंस है, कह लो कंडीशंस है, इनको ध्यान में रखना, ठीक है। सबसे पहली cardinal number system, marginal utility of money remains constant और मार्जिनल यूटिलिटी हर एक कमोडिटी की क्या होगी, इंडिपेंडेंट होगी। समझते हैं इसको। देखो, आपने आइसक्रीम ली, first cup of ice cream आपको यूटिलिटी कितनी मिली, फोर की। मार्जिनल यूटिलिटी आपकी क्या है, फोर। जब आपने सेकंड कंज्यूम किया, सेकंड कप को खाया, देन आपकी यूटिलिटी क्या होगी, थ्री। जब आपने थर्ड खाया, then two, then one, then जब आपने फिफ्थ खाया तो क्या होगी आपकी, ज़ीरो। ज़ीरो होने का मतलब आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ा है, आप जो है अच्छा फील कर भी रहे हो नहीं भी करें, न्यूट्रल सिस्टम है आपका। जैसे ही आपने एक और वही चीज़ को खा लिया, अब आप वहाँ से क्या हो गए, बोर हो गए। अब आपका जो सिस्टम है, बॉडी का सिस्टम है, डाइजेस्टिव सिस्टम है, वो आपका गड़बड़ कर गया, तो ये माइनस में चली गई, नेगेटिव हो गई है हमारी। तो मार्जिनल यूटिलिटी देखो आपकी क्या कर रही है, डिक्लाइन कर रही है। पहले फोर थी, फिर three, then two, then one, okay. तो ये आपकी डिक्रीज कर जाती है, इसीलिए हम इसको क्या कहते हैं, डी एम यू, गिरती हुई, डिमिनिश करती हुई मार्जिनल यूटिलिटी। ये टेबल हमें बताता है जब आपने फर्स्ट आइसक्रीम को खाया, देन आपको फोर यूटिल्स की क्या मिली, यूटिलिटी मिली, फोर यूटिल्स की। यूटिलिटी को हम यूटिल्स में मेजर करते हैं। And this will satisfy your want to some extent and intensity of want will mellow down. तो जो आपको फर्स्ट कप से मिली थी यूटिलिटी, जो आपको अच्छा लगा, अब वो आपका थोड़ा सा क्या हो जाएगा, डाउन हो जाएगा। सेकंड में आपको वो नहीं मिलेगी जो आपको फर्स्ट में मिली थी, थर्ड में आपको वो नहीं मिलेगी जो आपको सेकंड में मिली थी, फर्स्ट में मिली थी, ठीक है। तो इस तरह से आप एक स्टेज आएगी जब आप फुल्ली सेटिस्फाइड हो जाओगे, जिसको हम आपका सैचुरेशन पॉइंट बोलेंगे, अभी बस इससे ज़्यादा और नहीं। तो वो अगर आप लेते भी हो पहले तो इससे ज़्यादा और नहीं, तो वो क्या है आपकी marginal utility zero, marginal utility zero है। अब इसके बाद अगर आप एक और कप ले लेते हो तो आपका जो यूटिलिटी है वो क्या चला जाएगा, नेगेटिव में चला जाएगा, ठीक है। तो इसको इस तरह से हम दिखा रहे हैं। ओ एक्स एक्सिस के ऊपर है हमारी quantity and then O Y axis के ऊपर है आपकी यूटिलिटी। आपने जैसे जैसे कंज्यूम किया, पहले आपने फर्स्ट को कंज्यूम किया, फर्स्ट आइसक्रीम खाया, नहीं, फर्स्ट क्वांटिटी, क्वांटिटी इधर है, फर्स्ट आइसक्रीम खाया, आपको यूटिलिटी मिली फोर, यूटिलिटी क्या मिली फोर, ये रही पॉजिटिव। जब आपने एक और खाया, सेकंड पे आप पहुंच गए तो आपको यूटिलिटी कितनी मिली थर्ड। और जब आपने थर्ड आइसक्रीम खाया, यूटिलिटी मिली आपको टू, देन फोर, अगर आपने फोर्थ आइसक्रीम ले लिया तो आपको यूटिलिटी मिली वन की। अब अगर आपने फिफ्थ को खा रहे हो तो आपका जो यूटिलिटी है वो ज़ीरो रहता है, ओ एक्स एक्सिस को टच कर रहा है। अब इसके बाद क्या हो जाएगा, डाउन चला जाएगा। जो ये ओ एक्स एक्सिस को टच कर रहा है, जो ज़ीरो दिखा रहा है, एक्सिस को टच करना मतलब ज़ीरो है, तो ये आपका क्या है, सैचुरेशन पॉइंट है, इसको हम सैचुरेशन पॉइंट बोलते हैं। उसके बाद ये नेगेटिव में चला गया, ठीक है। तो ये तो हो गया, अ, डीएमयू के बारे में, LawofDMU के बारे में। तो अभी हम इसकी कुछ थ्योरी पोर्शन को देख लेते हैं। एक्सेप्शंस क्या है, कहाँ पर डीएमयू जो हमारा लॉ है वो नहीं लगता। ये तो इन्होंने बात समझा दी अपनी इस डायग्राम के अकॉर्डिंग कि, अ, टेबल के अकॉर्डिंग बता दिया कि जैसे जैसे आप चीज़ों को और कंज्यूम करते जा रहे हो तो आपकी डिक्लाइन होती जाएगी, आपको जो यूटिलिटी मिलेगी। ये तो एक मेंटल सेटिस्फेक्शन है, मेंटल, अ, कह सकते हैं कि थॉट है किसी भी पर्सन का कि उसको कितनी मिली कितनी नहीं मिली। एंड कुछ एक्सेप्शंस है जहाँ पर हमारा ये डीएमयू का लॉ है एप्लीकेबल नहीं होता। कुछ रेयर थिंग्स होती है, क्रूशियस, अ, रिंग, अ, थिंग्स होती हैं, जैसे कोई पर्सन है वो ओल्ड और रेयर कॉइन्स को इकट्ठा कर रहा है, ठीक है, पुराने सिक्के पुरानी करेंसी को किसी को इकट्ठा करने का शौक होता है, तो ये वहाँ पर अप्लाई नहीं होता है, क्योंकि ये जो पर्सन्स होते हैं इनकी जो यूटिलिटी होती है ये कभी भी इन चीज़ों को लेके डिक्रीज़ नहीं करेगी, ठीक है, ये डिक्रीज़ नहीं करेगी रेयर थिंग्स को लेके, बल्कि ये तो इनकी इंक्रीज़ होती रहती है। तो जैसे जैसे इनको और चीज़ें मिलती हैं ये और ज़्यादा इंटरेस्टेड हो जाते हैं, ठीक है। तो हम ये, ये बात तो चलो हमें समझ में आ गई ये लोग क्या कह रहे हैं कि ये जो चीज़ें होती हैं रेयर चीज़ें होती हैं, ठीक है, और किसी का इंटरेस्ट होता है उसको, उसकी जो मार्जिनल यूटिलिटी है वो कभी भी कह रहे डाउन नहीं होती है। डाउन नहीं होती तो चलो ठीक है। अगर हम, हम एक पर्सन की बात करें जिसके पास सेम तरह की जो स्टैम्प्स कह लो या कॉइन्स कह लो, एक ही तरह के बहुत सारे इकट्ठे हो गए हैं, अब वो उस चीज़ से बोर होगा कि नहीं होगा? बिल्कुल होगा। अब किसी पर्सन के पास हंड्रेड रुपीज़, अगर हम पुरानी करेंसी की बात करें, हंड्रेड रुपीज़ के नोट है, तो उसके पास ऑलरेडी टेन नोट इकट्ठे हो चुके हैं। अब उसको अगर और मिलेगा तो क्या वो इंटरेस्टेड होगा और मिल लेने के लिए? नो, उसके पास ऑलरेडी टेन है, अब वो क्या करेगा?
मतलब करेंसी इकट्ठी करने का मतलब उसके पास हंड्रेड का नोट भी होना चाहिए, फिफ्टी का भी होना चाहिए, फाइव हंड्रेड का भी होना चाहिए, तो इस तरह से वो इकट्ठी कर रहे हैं। ये नहीं कि बस इकट्ठे ही करे जाने नोट्स। तो वो तो वो जो रेयर थिंग्स हैं जो अब नहीं है चीज़ें, ये कुछ कम चीज़ें हैं, उनको कलेक्ट करने के लिए उनकी जो मार्जिनल यूटिलिटी है, हम मानते हैं कि डिक्रीज नहीं होती, लेकिन अगर सेम चीज़ें इकट्ठी करनी पड़े उनको सेम काइंड में, तो उनकी जो यूटिलिटी है डेफिनेटली वहाँ पर डिमिनिशेस हो जाएगी, डिमिनिश करेगी करेगी। ओके, then next हो जाता है मीजर्स। मीजर्स के ऊपर ये लोग कह रहे हैं कि डीएमयू का लॉ अप्लाई नहीं होता है। क्यों? क्योंकि उनको ज़्यादा से ज़्यादा वेल्थ इकट्ठी करनी होती है। मीजर्स होते हैं कंजूस टाइप के बंदे, जिनको पैसा लेना पसंद होता है, किसी को देना पसंद नहीं है, कमाना पसंद है, जोड़ना पसंद है, लेकिन खर्चना पसंद नहीं है। तो इनकी जो डिज़ायर है मनी को लेकर वो कभी भी पूरी नहीं होती है, वो हमेशा बढ़ती रहती है, कम नहीं होती है। ये कभी भी सैचुरेशन पॉइंट पे पहुंच ही नहीं सकते क्योंकि इनको ज़्यादा से ज़्यादा वेल्थ चाहिए होती है। तो डीएमयू यहाँ पर अप्लाई नहीं होता। लेकिन इन्होंने इन्हीं पॉइंट्स में यहाँ पर भी ये साबित कर दिया कि एक्चुअली ये चीज़ें एक्सेप्शंस में नहीं भी आ सकती। क्यों नहीं आ सकती? ये सच नहीं है, क्योंकि जो कह रहे हैं amount of money that a miser spends on food and food and clothing, he can't spend it on the gold and silver. अब उसके पास बहुत सारा गोल्ड और सिल्वर है, वो जितना पैसा फूड और क्लोथिंग के ऊपर लगाता है वो इतना बार बार गोल्ड और सिल्वर के ऊपर थोड़ी लगाएगा। ठीक है, तो इन्होंने यहाँ पर इस चीज़ को भी प्रूव किया है। Utility of a gold and silver diminishes and then that of food and clothing whose stock is limited increases. जिसके पास, उनके पास अगर कपड़े नहीं है, खाना पीना अच्छा करना है उन्होंने, तो वो वहां पर पैसा लगाते हैं बजाय कि गोल्ड और सिल्वर के। Good book or poem, it is said that by reading a good book or a listening melodious song, a beautiful poem again and again, one gets more utility than the before. जैसे जैसे हम अच्छी बुक्स को पढ़ते हैं, सॉन्ग्स को सुनते हैं, पोइम्स को बार बार सुनते हैं, ये चीज़ें हमें और ज़्यादा खुशी देती हैं, हमारी इन चीज़ों के साथ कुछ अटैचमेंट हो जाती है। तो लॉ जो हमारा डी एम क्यू है, डी एम यू यहाँ पर अप्लाई नहीं होता, बट ये भी चीज़ सही नहीं है। इट, ये जो चीज़ें हैं, इन किसी भी बुक को बार बार पढ़ना, सॉन्ग को बार बार सुनना, पोइम को सुनना, ये एक सर्टन लिमिट तक ही अच्छा लगता है। जैसे जैसे आप इसको दोबारा दोबारा से बहुत ज़्यादा वाला सुनने लग जाओगे, पढ़ने लग जाओगे बुक्स को, को आपकी जो यूटिलिटी है यहाँ से भी क्या हो जाएगी, डिमिनिश हो जाएगी। अब आपका जो इन चीज़ों में इंटरेस्ट बनना कम हो जाएगा, बनेगा ही नहीं इंटरेस्ट, आप इन चीज़ों से जल्दी बोर हो जाओगे। तो ये चीज़ इन्होंने यहाँ पर भी कह दी है कि जो आपकी मार्जिनल यूटिलिटी है वो यहाँ पर भी डिमिनिश कभी ना कभी तो होएगी ही होएगी। एक ही बार एक ही टाइम में दो दो बातें कह रहे हैं। पहले कह रहे हैं कि ये चीज़ होती है, एक ये कह सकते हैं कि आधा कुछ और पर्सन कह रहे हैं, आधी बात कुछ और कह रहे हैं। अगर किसी एक ने कहा कि ये अच्छी बुक्स अगर हम पढ़ते हैं, हमें अच्छा लगता है, हमारा इंटरेस्ट बनता है, तो वहाँ पर हम कभी बोर नहीं होते, हमारी जो यूटिलिटी है वो कभी भी डिमिनिश नहीं होती। तो दूसरा कहता है क्यों नहीं हो सकती, एक लिमिट होती है सुनने की सॉन्ग्स को, एक रीडिंग को, बुक्स कर, बुक्स को रीड करने की एक लिमिट होती है ना, तो कभी ना कभी तो आप बोर होगे ना, उसमें आपका जो इंटरेस्ट है वो नहीं बनेगा, आप बोर हो जाओगे। तो यही चीज़ें कह रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट है ड्रंकार्ड्स, जो बहुत ज़्यादा शराब पीने वाले लोग हैं, ठीक है, तो जितने ज़्यादा ये और पेग्स लगाते हैं, इनकी जो यूटिलिटी है बहुत ज़्यादा हो जाती है, इंक्रीज होती है, इनकी और पीने की इच्छा होती है। यहाँ पर जो डीएमयू है वो अप्लाई नहीं होता है, ठीक है। <coughs> बट यहाँ पर भी ये दूसरी बात में यही कह रहे हैं कि अगर ये ज़्यादा से ज़्यादा पीते हुए तो इनकी हेल्थ इश्यूज स्टार्ट हो सकते हैं, इनको नहीं यूज़ करना चाहिए। Then initial units, initial units जो हमारे स्टार्टिंग के यूनिट्स हैं, initial units of a commodity are used in a less than the appropriate quantity. Then the marginal utility from additional units goes on increasing. जैसे अगर हम कहें स्टार्टिंग में पहली बार अगर हमने कोई चीज़ यूज़ करी है तो हम उसको कम मात्रा में यूज़ करते हैं, तो जब हम दोबारा उस चीज़ को लेंगे तो वहाँ पर हमारी जो यूटिलिटी है वो इंक्रीज होगी, डिक्रीज नहीं होगी, ठीक है। अगर हम हीट की बात करें, हीट को बढ़ाने के लिए हमें और कोल है जो वो डालना पड़ेगा, एडिशनल क्वांटिटी हमें कोल की डालनी पड़ेगी आग को बढ़ाने के लिए। तो वहाँ पर हमारे जो, अ, क्या कह सकते हैं, यूटिलिटी है वो इंक्रीज हो रही है, वहाँ पर डिक्रीज नहीं हो रही है। But this exception is also not correct, ये एक्सेप्शन भी करेक्ट नहीं है। अगर वहाँ पर as we make the use of adequate quantity ना, uh, quantity of initial supply of a coal, अगर हम वहाँ पर पहले से ही एडिक्वेट क्वांटिटी में कोल को यूज़ करते हैं जितनी हमें वहाँ पर रिक्वायर्ड है, तो वहाँ पर एडिशनल यूनिट से जो यूटिलिटी मिलेगी वो भी क्या होगी, लेस होगी, वहाँ पर भी वो कम नहीं होगी। तो ये सही कहा गया है, टेंडेंसी ऑफ डीएमयू है कि जैसे जैसे आप चीज़ों को ज़्यादा यूज़ करते हो तो आपका जो यूटिलिटी है वो डिक्रीज कर जाता है, ये डीएमयू कहता है।
It would not be wrong to call it an universal law. तो ये गलत नहीं होगा अगर हम इसको यूनिवर्सल लॉ भी कहते हैं तो। Then causes of its application, हम इसको अप्लाई ही क्यों करते हैं, क्या कारण है? पहली बात, commodities are imperfect substitutes. Commodities है वो इम्परफेक्ट सब्सटीट्यूट्स हैं। In other words, one commodity cannot always be used for the another commodity. Imperfect, perfect तो वो हो गया ना कि हम उसको ऑलवेज यूज कर सकते हैं। इम्परफेक्ट, एक ही कमोडिटी को हर बार एक दूसरे की जगह पर यूज नहीं किया जा सकता। Tea in place of a coffee और coffee in place of a tea can not be use to an unlimited extent. हम इसको अनलिमिटेडली एक दूसरे की जगह पर यूज नहीं कर सकते। जिसको चाय पीनी है तो उसको चाय ही पीनी है। ठीक है कि इसको हम सब्स्टिट्यूट कर सकते हैं, अगर चाय नहीं है तो चाय की जगह एक बार, एक आधी बार कॉफ़ी ले सकते हैं, बट ये नहीं है कि कॉफ़ी ही पीनी शुरू कर दिया, अब हमने चाय को देखना ही नहीं है, चाय को यूज़ ही नहीं करना, ऐसा कुछ नहीं है। एक लिमिट होती है सब्स्टिट्यूट को यूज़ करने की। उसके बाद जो पहले वाली जो हमारा प्रोडक्ट था, जिसकी, जिसको छोड़कर हम ये नया वाला लेके बैठे हैं, नया वाला यूज़ कर रहे हैं, उसको ही यूज़ करना शुरू करेंगे। तो after that limit, if you make use of a tea for coffee and coffee for tea, then the marginal utility derived thereof will goes on diminishing. एक लिमिट के बाद जो दोनों में से आपको यूटिलिटी मिलने वाली है वो क्या हो जाती है, डिमिनिश हो जाती है। तो use of variable quantities of a commodity with fixed quantity of another good will cause the marginal utility of additional units of variable good to diminish. जब हम फिक्स्ड क्वांटिटी को दूसरी जगह पर यूज़ करते हैं, एक क्वांटिटी की बजाय दूसरी को उसकी जगह पर यूज़ करते हैं, तो वहाँ पर हमें जो एडिशनल यूटिलिटी मिलेगी उस प्रोडक्ट की क्या हो जाएगी, डिमिनिश हो जाएगी। तो इस वजह से ये जो हमारा लॉ है वो एप्लीकेबल होता है इम्परफेक्ट सब्स्टिट्यूशंस की वजह से। Stability of a particular want. Another cause of its application is that there is a hardly any particular want which cannot be fully satisfied. ऐसी कोई वांट नहीं है जिसको पूरी तरह से सेटिस्फाइड नहीं किया जा सकता। Having reached the point of satiety, saturation point पर जब आप पहुँच जाते हो, use of one more unit of a commodity will yield zero marginal utility. जब आप सैचुरेशन पॉइंट पर पहुँच जाते हो उस टाइम पे आपकी जो एम यू होती है, मार्जिनल यूटिलिटी होती है, वो आपकी ज़ीरो हो जाती है। उससे पहले आपकी जो टोटल यूटिलिटी होती है वो इंक्रीज करती है, इंक्रीज करती है at the diminishing rate, and at a saturation point there is a no increase in it. T U की बात करें, टोटल यूटिलिटी में कोई भी इंक्रीज नहीं होता है। टी यू जो आपकी इंक्रीज होती है at the diminishing rate only when M U diminishes.
M U marginal utility जब कम होती है, टी यू आपकी उस टाइम पे तभी इंक्रीज होती है, अदरवाइज वो इंक्रीज नहीं होती। इंक्रीज तो होती लेकिन एट the diminishing rate, come rate पे होती है। ये पिछले वाली क्लास में हमने बहुत ही अच्छे से टेबल में कॉन्सेप्ट समझा था T U, M U and initial utility का। सबसे पहले इनिशियली किया था, इनका रिलेशन भी बताया था, ठीक है। तो एक बार वो भी वाला देख लेना कैसे टी यू जो है इंक्रीज होती है at the diminishing rate. Alternative uses, each commodity has many alternative uses. Some uses are more important while other uses are less. कुछ की ज़्यादा ज़रूरत होती है, कुछ की कम होती है। किसी को ज़्यादा प्रियोरिटी, ज़्यादा इम्पोर्टेंस मिलती है तो किसी को कम मिलती है कभी-कभी। तो अगर हम क्वांटिटी की बात करें मिल्क की, हमारे पास दूध कम है तो हम सिर्फ बेबी को, अगर घर में बेबी है तो बेबी को फीड करवाने के लिए ही यूज़ करेंगे, उसके लिए ही रखेंगे। अगर हमारे पास क्वांटिटी ज़्यादा है जो हमारे पास बच्चे को देने के बाद भी बच रहा है तो हम चाय में यूज़ करेंगे, बड़े उसको पी भी सकते हैं एंड then उसकी कर्ड भी बना सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ एविडेंट है कि जैसे जैसे quantity of a good goes on increases, हमारे पास क्वांटिटी बढ़ती है चीज़ों की, इंक्रीज होती है, it put to less and less important. जैसे जो हमारे पास चीज़ ज़्यादा होती है उसकी इम्पोर्टेंस कम हो जाती है, यूटिलिटी उसकी कम हो जाती है। तो ये आपको बताया गया है इसके कॉजेज में। उसके बाद में बात कर लेते हैं इम्पोर्टेंस के बारे में। इस लॉ की इम्पोर्टेंस क्या है। पहली बात, ये जो लॉ है बेसिस ऑफ कंजम्पशन है, ठीक है। LawofDMU is the basis of all the laws consumption, जैसे कि law of equi marginal utility, law of demand, consumer surplus, सारे के सारे लॉ इसी बेसिस पे हैं, डीएमयू के बेसिस पे ही करते हैं, डिपेंड, यही बेस है। जो law of equi marginal utility है वो क्या कहता है कि जो कंज्यूमर है वो अपनी जो कमोडिटी है सारी की सारी इनकम एक ही कमोडिटी के ऊपर स्पेंड नहीं करता है। क्यों? क्यों नहीं करता? क्योंकि उसको पता है, उसको पता है अगर वो ज़्यादा से ज़्यादा यूनिट्स परचेज करेगा सेम कमोडिटी के, एक ही चीज़ को इतनी ज़्यादा क्वांटिटी में ले लेगा तो उसकी जो मार्जिनल यूटिलिटी है हर एक सक्सेसिव यूनिट से मिलने वाली, वो क्या कर जाएगी, वो डिमिनिश हो जाएगी। ये उसको कैसे पता चला? ये हमारा जो हमने अभी अभी लॉ ऑफ डीएमयू किया, उस, उसने तो उसको बताया था कि अगर आप सेम सेम चीज़ें बार बार यूज करते रहोगे, सारा पैसा अपना एक ही चीज़ में लगा दोगे, आपकी तो यूटिलिटी, आप जल्दी से बोर हो जाओगे, यूटिलिटी आपको नहीं मिलेगी, यूटिलिटी आपको कम मिलेगी, डिमिनिश हो जाएगी, नेगेटिव हो जाएगी। तो इतनी सारी चीज़ों का करोगे क्या, सारे पैसे यहीं पे क्यों लगा रहे हो? ये किसने बताया? डीएमयू ने बताया। तो law of equi marginal utility में जो कंज्यूमर है वो कैसे सेटिस्फेक्शन लेता है, अपनी इनकम को स्पेंड करता है उतना ही जितना उसको उन कमोडिटी से क्या मिलनी है, यूटिलिटी मिलनी है, उतना ही वो पैसा लगाता है, ज़्यादा पैसा वो नहीं लगाता है। ठीक है, ये डीएमयू ने बताया उसको। तो लॉ ऑफ डिमांड क्या कहता है? लॉ ऑफ डिमांड भी यही कहता है, a consumer will demand more units of a commodity at a low price. Low price पे कंज्यूमर ज़्यादा चीज़ें लेता है और ज़्यादा प्राइस पे कंज्यूमर कम चीज़ें लेता है। तो क्यों? It is so because more units yield diminishing marginal utility. Marginal utility उसकी कम हो जाती है कब? जब वो ज़्यादा चीज़ें लेता है। तो कंज्यूमर जो है उतनी ही चीज़ लेगा, therefore buy more units only if, वो तब ही ज़्यादा चीज़ें लेगा जब प्राइस है जो वो डाउन कर जाएगा। अब ये वाली जो लाइन है वो तो ये तो हमें डीएमयू ने बताई थी ना, डीएमयू से पता चलता है कि मार्जिनल यूटिलिटी है वो डिमिनिश होने वाली है। तो कंज्यूमर को ये चीज़ पता है, तो वो जो, जो रेट ज़्यादा चल रहा है, जो प्राइस है जो वो ज़्यादा अगर चल रहा है, तो वो ज़्यादा चीज़ें क्यों लेगा? इतने सारे एप्पल्स, फाइव के जी एप्पल्स दो जन क्या करेंगे लेके? उनको पता है कि जो इतने सारे नहीं खाए जाएँगे, वो बोर हो जाएँगे, उनकी जो बोर कह सकते हैं या कह लो कि जो यूटिलिटी है उनको मिलने वाली वो डिमिनिश हो जाएगी, वो उनको वो यूटिलिटी नहीं मिलेगी। तो ज़्यादा पैसों में ज़्यादा क्वांटिटी लेने का कोई मतलब नहीं है, जब प्राइस कम होगा तब देखेंगे, तब ज़्यादा ले लेंगे, अभी तो एक बार कम ले। तो ये हमें ये भी बताती है कि जो डिमांड कर्व है वो डाउनवर्ड स्लोप कैसे करता है। जो कंज्यूमर सरप्लस का कॉन्सेप्ट है, टॉपिक है, वो भी इसके ऊपर ही बेस है। इस कॉन्सेप्ट के ऊपर units prior to the marginal unit yield more utility. पहले कंज्यूमर सरप्लस से पहले जो यूनिट्स है उनको ज़्यादा यूटिलिटी दे रहे हैं, तो इसी वजह से इस सरप्लस यूटिलिटी को कंज्यूमर सरप्लस भी कहा जाता है। Okay, and then variety in production and consumption. जब हमारे पास बहुत सारी चीज़ें हो जाती हैं ना प्रोडक्शन में और कंजम्पशन में, तब ये कारण बनता है डीएमयू। डीएमयू वहाँ पर भी नजर आता है, दिखता है। ये किस कारण होता है? ये डीएमयू के कारण ही होता है। It is because of operation of LawofDMU the variety in production and consumption is found. DMU के कारण ही हमें आज बहुत सारी प्रोडक्शन और कंजम्पशन के लिए ऑप्शंस मिलते हैं, ज़्यादा प्रोडक्शन है, Continuous consumption of a one commodity will yield less and less utility to consumer. अगर हमारा कंज्यूमर एक ही चीज़ को बार बार लेता रहेगा तो उसको जो मार्जिनल यूटिलिटी मिलेगी वो तो कम हो जाएगी। तो उसके बाद जो कंज्यूमर है वो क्या करे, वो जो प्रूडेंट कंज्यूमर है, जो सेंसिबल और केयरफुल जजमेंट वाला डिसीजन लेने वाला कंज्यूमर है, वो अपनी कंजम्पशन को क्या कर देगा, स्टॉप कर देगा। क्यों? क्यों स्टॉप कर देगा? वो इसलिए स्टॉप कर देगा क्योंकि जो यूटिलिटी है वो तो उसको मिलनी नहीं है, तो फिर वो पैसे ज़्यादा क्यों लगाए। तो वो उसको छोड़कर, गुड को छोड़कर मार्केट में जो सेकंड चीज़ अवेलेबल है वो उसके ऊपर शिफ्ट हो जाएगा। अगर उसके पास शिफ्ट होने की ऑप्शन ही ना हो तो वो क्या करे, तो वो तो चीज़ों को ले ही नहीं सकता, वो तो अनहैप्पी कंज्यूमर हो गया ना हमारा, सेटिस्फाइड कंज्यूमर तो होगा ही नहीं। तो अगर हमारी कंज्यूमर ही सेटिस्फाइड नहीं है, हैप्पी नहीं है, then economy कैसे चलेगी। इसी वजह से कंज्यूमर के, के पास ऑप्शन है, उसके पास वैरायटी इन प्रोडक्शन है, बहुत सारी चीज़ों को अगर वो एक चीज़ से बोर हो गया तो वो दूसरी चीज़ पर शिफ्ट हो सकता है। Okay, Diminishing utility and increasing variety of goods explain the ever increasing complexity of production and consumption. Utility का कम होना और प्रोडक्शन का इंक्रीज होना हमें इसकी कम्प्लेक्सिटी बताता है। Then difference in, uh, difference between value in use and value in exchange. पहले हमने इस बारे में बात करी थी पैराडॉक्स वैल्यू के बीच में। एडम स्मिथ जो है वो अच्छे से इसको एक्सप्लेन नहीं कर पाए कि जो वैल्यू ऑफ डायमंड है वो ज़्यादा क्यों है, डायमंड महँगे क्यों है पानी की बजाय। ठीक है, तो इसको समझने के लिए value in use and value in exchange इसको दो पार्ट्स में बांटा है। अब उसके अकॉर्डिंग क्या कह रहे हैं, जो गुड्स है having more value in use command the low price, जिसकी वैल्यू ज़्यादा है उसका प्राइस लो है। वैल्यू ज़्यादा है का मतलब क्या है, वैल्यू इन यूज की बात कर रहे हैं। अब आपको प्यास लगी है, डायमंड यूज करके आप अपनी प्यास को, थ्रस्ट को मिटा सकते हो? नहीं, उसके लिए आपको क्या चाहिए, पानी चाहिए। तो जिसका यूज ज़्यादा है, पानी हमें किस काम के लिए नहीं चाहिए। हमारी डेली लाइफ में, डेली रूटीन में पानी के बिना हमारी जो लाइफ है, सिंगल डे भी है, वो पॉसिबल नहीं है। तो जिसका यूजेस ज़्यादा है उसके प्राइसेस कम होते हैं। And those having value in exchange command the high price, जो एक्सचेंज की वैल्यू जिसकी ज़्यादा है उसके प्राइसेस ज़्यादा होते हैं। But he could not give any reason of it, उसने ये बात तो कह दी, अब उसने कोई रीज़न नहीं दिया। तो जो नियो क्लासिकल इकोनॉमिक्स है उन्होंने इस पैराडॉक्स को Diminishing marginal utility के बेसिस पर एक्सप्लेन किया। अब उनके अकॉर्डिंग क्या कहते हैं कि जो पानी की सप्लाई है, हवा की सप्लाई है, वो ज़्यादा है and the same are use in the large quantity. अब इसको यूज़ भी ज़्यादा किया जाता है। अगर यूज़ ज़्यादा किया जाता है तो हमारा जो इसका प्राइस है वो भी क्या है, कम है। Consequently their marginal utility falls rapidly and so also their prices. तो उनकी जो मार्जिनल यूटिलिटी फॉल कर जाती है, जब उसका यूज़ ज़्यादा होने लग जाता है तो यूटिलिटी उसकी फॉल कर गई, जैसे यूटिलिटी फॉल करती है तो प्राइसेस भी फॉल हो जाते हैं। तो goods having more value in use have less marginal utility. तो जिसकी वैल्यू ज़्यादा है यूज़ में, जिसको हम ज़्यादा यूज़ करते हैं, उसकी मार्जिनल यूटिलिटी कम होती है, इसी कारण उसका प्राइस भी कम होता है। दूसरी तरफ एक्सपेंसिव गुड्स जैसे गोल्ड, सिल्वर, डायमंड, इनकी वैल्यू इन एक्सचेंज ये अवेलेबल है शॉर्ट सप्लाई में, तो मार्जिनल यूटिलिटी इनकी क्या हो जाती है, फॉल्स स्लोली, हाई ही रहती है, ये धीरे धीरे कम होती है। तो इनके जो प्राइसेस है इसी वजह से हमेशा हाई रहते हैं। I hope यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा। अब उसके बाद में बात कर रहे हैं प्राइस डिटर्मिनेशन की। Price of every commodity is determined by its demand and supply. Demand for जो कमोडिटी है वो डिपेंड करती है मार्जिनल यूटिलिटी के ऊपर। प्राइसेस डी एंड एस के ऊपर करते हैं तो डिमांड किसके ऊपर करती है, एम यू के ऊपर। कंज्यूमर कितना डिमांड करेगा, जितनी उसको यूटिलिटी मिल रही है। अगर सेलर वांट करता है, ज़्यादा सेल करना चाहता है कमोडिटी को, तो उसको अपने प्राइसेस जो है वो रिड्यूस करने पड़ते हैं, तभी तो कंज्यूमर ज़्यादा परचेज करता है। अदरवाइज वो उतना ही परचेज करेगा जितनी उसको यूटिलिटी मिल रही है। प्राइसेस को रिड्यूस करता है तो वो ज़्यादा यूनिट्स बेच सकता है। तो it is so because more units yield the less marginal utility. ज़्यादा यूनिट्स उसको कम मार्जिनल यूटिलिटी देते हैं, तो कंज्यूमर जो है बाय उतनी ही करता है गुड्स को जिसके प्राइसेस फॉल करते हैं, अदरवाइज उसको नहीं चाहिए। अगर प्राइसेस हाई में उसको ज़्यादा प्राइसेस में उसको उतनी ही चीज़ लेनी है जितनी उसके काम की है, जितनी उसको यूटिलिटी देती है। तो इसलिए अगर मोर प्राइस फिक्स करेंगे तो जो कमोडिटी है लेस यूनिट्स की डिमांड की जाएगी। ओके, प्राइस डिटर्मिनेशन हो गया। Then basis of progressive taxation. जब टैक्सेशन, प्रोग्रेसिव टैक्सेशन के बारे में बात करते हैं उस टाइम पे फाइनेंस मिनिस्टर जो है इस लॉ को ध्यान में रखते हैं। प्रोग्रेसिव टैक्सेशन का मतलब है वो सिस्टम टैक्सेशन का under which the rate of taxation increases as income of person increases. जैसे ही इनकम इंक्रीज होती जाएगी उनके ऊपर टैक्स का जो ब्रैकेट है, टैक्स का जो बर्डन है वो बढ़ता जाएगा। ये क्यों होगा? With increase in income marginal utility of money goes on diminishing. जब हमारा जो यूटिलिटी का कॉन्सेप्ट है वो तो यही कहता है कि जैसे जैसे चीज़ें और पास आ जाती है तो उसकी जो यूटिलिटी है कम हो जाती है। अब पैसे की यूटिलिटी अगर उसके पास इनकम ज़्यादा हो जाएगी तो उसकी जो यूटिलिटी है वो डिमिनिश हो जाएगी। अगर पर्सन जिसके पास ज़्यादा इनकम है उसके ऊपर अगर हम हाई टैक्स लगाएँगे, उसको कुछ पार्ट है वो क्या करना पड़ेगा, सेक्रीफाइस करना पड़ेगा और लेस इनकम के लोगों के ऊपर हम लेस रेट लगाएँगे। ठीक है, तो रीज़न इसका यही है कि जो मार्जिनल यूटिलिटी ऑफ मनी है पुअर के लिए वो ज़्यादा है as compare to the rich. Rich के कंपैरिजन मार्जिनल यूटिलिटी जो मनी की है वो पुअर के लिए क्या है, ज़्यादा है। पुअर से कुछ पैसे ले ले तो उसको फ़र्क पड़ेगा, रिच पीपल से अगर हम पैसे ले ले तो उसको कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा। यूटिलिटी के बारे में बात कर रहे हैं, उसकी यूटिलिटी को, दोनों पर्सन्स की यूटिलिटी क्या है। ठीक है, advantage to the consumers. The law is of the great significance of every consumer. इस लॉ के अकॉर्डिंग मैक्सिमम सेटिस्फैक्शन कंजम्पशन करने के लिए जो ले मिलती है वो उतनी ही चीज़ें लेते हैं जितनी उनको चाहिए। Whose marginal utility is equal to its price. जितना पैसा दिया उतने उसके बराबर उसको क्या चाहिए, यूटिलिटी चाहिए। तो इस लॉ से उसको ये पता चलता है। ठीक है, then basis of redistribution. Redistribution income and wealth in the capitalist economies characterized by the pronounced inequalities. Reason, marginal utility of money is, uh, to the rich is less. जो MU है रिच के लिए वो लेस है as compared to the poor. तो in accordance with the law, if the wealth is redistributed in the favor of poor, the total welfare of the society would be increased. तो सोसाइटी का जो स्टैंडर्ड है, जो वेलफेयर है वो ज़्यादा हो पाएगा अगर हम पुअर के फेवर में बात करेंगे तो डिस्ट्रीब्यूशन के लिए को लेकर। आगे बात करें derivation of demand curve with the help of LawofDMU. बहुत ही इजी सा है, ये देखो यहाँ पर मार्जिनल यूटिलिटी है, यहाँ पर क्वांटिटी है। अगर आप एक क्वांटिटी ले रहे हो तो आपको एम यू मिलती है इतनी है, एम वन।
जैसे ही आप सेकंड यूनिट कंज्यूम कर रहे हो, आपकी अगर आप सेकंड रोटी खा रहे हो, सेकंड ब्रेड का पीस खा रहे हो, तो आपकी जो यूटिलिटी है वो क्या होगी, डाउन हो गई, भूख मिट गई आपकी। अब आप थर्ड यूनिट पर आ गए तो आपकी भूख और मिट गई, यहाँ पर पहुँच के। तो ये जो आपकी कर्व जा रही है ये जा रही है डिमिनिशिंग, नीचे की ओर आ रही है तो ये डिमिनिश कर रही है। अब इसी के ऊपर हमारे प्राइसेस जो है अगर हम लेते हैं तो इसका मतलब क्या है, जैसे ही प्राइस पी वन है तो क्वांटिटी कितनी कंज्यूम की जा रही है, क्यू वन की की जा रही है। अगर प्राइसेस डाउन करते हैं तो क्वांटिटी क्या होगी, इंक्रीज कर गई। अगर प्राइसेस पी थ्री हो गए तो क्वांटिटी और क्या कर गई, और इंक्रीज कर गई। तो ये क्या कह रहे हैं कि जैसे ही प्राइसेस फॉल करते हैं हमारी क्वांटिटी जो है वो इंक्रीज हो जाती है, हम ज़्यादा डिमांड करते हैं तो हमारी जो डिमांड कर्व है ये डाउनफॉल इसलिए होती है। तो जो प्राइसेस है इधर एम यू के कम होने के कारण, क्वांटिटी के बढ़ने के कारण, क्वांटिटी के बढ़ने के कारण पहले क्वांटिटी इफेक्ट हुई तो जाके जो, अ, मार्जिनल यूटिलिटी है वो हमारी क्या होगी, डाउन हो गई है। ओके, यहाँ पर क्या लिखा है, the price that a consumer pays for a commodity is equal to its marginal utility. जो प्राइस कंज्यूमर पे करता है वो उसकी यूटिलिटी के बराबर होती है। डीएमयू के अकॉर्डिंग कंज्यूमर जो है परचेज ज़्यादा करेगा यूनिट्स को अगर उसकी जो यूटिलिटी है वो डाउन होती है। As such the consumer will buy more units only when the prices goes down. No, पहले क्या कहा, LawofDMU के अकॉर्डिंग जो कंज्यूमर है अगर ज़्यादा गुड्स को परचेज करता है तो उसकी जो यूटिलिटी है वो क्या हो जाती है, डाउन चली जाती है, डिमिनिश हो जाती है। अगर कंज्यूमर ज़्यादा चीज़ों को कंज्यूम कर, अ, लेता है, परचेज करता है, बाय करता है, कब करता है, जब उसके प्राइसेस डाउन करते हैं। ये तो डिमांड की बात कर रहे हैं। When marginal utility is expressed in the terms of money, in that case positive part of MU curve will be the demand curve. अगर हम मार्जिनल यूटिलिटी को पैसों के टर्म में एक्सप्रेस करते हैं तो उसका जो पॉजिटिव पार्ट है वो एमयू का डिमांड कर्व बन जाता है। एमयू का पॉजिटिव पार्ट ही क्या बन जाता है, डिमांड कर्व। ये इतनी सी क्या है, डिमांड कर्व। ये जो लास्ट वाला पार्ट है, ये वाला, ये यहाँ तक, यहाँ तक ये डिमांड है। एक सेकेंड, ये डिमांड है यहाँ तक। अब ये वाला जो पार्ट है ये तो नेगेटिव है, नेगेटिव की बात नहीं कर रहे, पॉजिटिव पार्ट ही क्या है आपका, डिमांड कर्व है।
I hope यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा। एंड then अब इसके क्रिटिसिज्म के बारे में बात कर ले हैं, कर लेते हैं। बाकी तो सारा हमारा कवर हो गया है। क्रिटिसिज्म क्या है इसका? हर एक लॉ का, हर एक थ्योरी का कुछ ना कुछ क्रिटिसिज्म होता है, क्रिटिसाइज करने वाले लोग बैठे होते हैं। तो cardinal measurement of utility is not possible, इससे तो हम भी एग्री करते हैं। ये जो लॉ की अजम्पशन है, मार्जिनल यूटिलिटी को हमने कार्डिनल नंबर में ही लेना है, मेजर करना है, ये करेक्ट नहीं है। अब पानी पी के, कोल्ड ड्रिंक पीकर, रोटी खाकर, कुछ सैंडविच वगैरह खाकर हमें कितनी यूटिलिटी मिल रही है, कितनी सेटिस्फेक्शन मिल रही है, ये हमारा मेंटल प्रोसेस है, फीलिंग है, जिसको हम नंबर्स में नहीं बता सकते। ठीक है, तो ये पॉसिबल नहीं है, ये करेक्ट नहीं है। In the absence of cardinal measurement one can not calculate the D M U, diminishing marginal utility. अगर ये नंबर ना हो हम तो कैलकुलेट ही नहीं कर पाएंगे। उसके बाद marginal utility of a money is not constant. Marginal utility money की कांस्टेंट नहीं होती, लेकिन डीएमयू की तो ये अजम्पशन है कि हमें एमयू जो है, डीएमयू का लॉ क्या कहता है कि जो एमयू हमने लेना है वो मनी का क्या लेना है, कांस्टेंट लेना है। Money is taken as a measure of utility. Utility of money itself never remains constant. ये अपने आप में कभी भी कांस्टेंट नहीं रहती है। Money can not be reliable and a certain measure of a marginal utility. ये एक रिलायबल मेजर नहीं है। डीएमयू का जो लॉ है वो मनी को ले रहा है यूटिलिटी को मेजर करने के लिए, जो कि पॉसिबल नहीं है, रिलायबल नहीं है, जो कभी भी कांस्टेंट नहीं रहती है। Marginal utility of money itself never remains constant, ये कभी भी कांस्टेंट नहीं रहती है। और इन्होंने अजम्पशन में क्या कहा था, एक बार अजम्पशन भी चेक कर लेते हैं इनकी। Marginal utility of a money remains constant, money की कांस्टेंट रहनी चाहिए, लेकिन ये कांस्टेंट तो कभी होती नहीं है। थर्ड पॉइंट है every commodity is not an independent commodity. Another assumption है लॉ की, डीएमयू की क्या है कि जो मार्जिनल यूटिलिटी है, marginal utility of one commodity has no effect on the consumption of the other commodity. Independent का मतलब तो यही है ना कि दोनों का एक दूसरे से कोई लिंक नहीं है, कोई इफेक्ट नहीं है, लेकिन ऐसा करेक्ट नहीं है। As a matter of fact no commodity is independent of the other These days. अब एक दूसरे को इफेक्ट ये करती हैं। MU of every commodity is certainly affected by the consumption of the other commodities. It's very difficult to precise estimate of marginal utility. ये इंडिपेंडेंट नहीं होती, ये इफेक्ट करती हैं। मार्जिनल यूटिलिटी हम कंपैरिजन करते हैं चीज़ों का, ठीक है। अगर हमें किसी, अ, उन्होंने कहा ना कि सेम क्वालिटी सेम साइज वगैरह करना है, तो क्यों क्या कह रहे थे ये लोग, ये इसलिए कह रहे थे कि कमोडिटी की जो, अ, इंडिपेंडेंट है एमयू जो है वो अलग-अलग रहेगी, इफेक्ट नहीं करेगी। लेकिन हम तो कंपैरिजन करते हैं, इफेक्ट होते हैं, एक दूसरे की इफेक्ट करती है। अगर हमें एक टाइम में टी अच्छी नहीं लगेगी तो हम तो कॉफ़ी लेंगे लेंगे, तो इफेक्ट करती है मार्जिनल यूटिलिटी दूसरे की प्रोडक्ट को। Marginal utility can not be estimated in all conditions, सारी कंडीशंस में इसको एस्टिमेट नहीं किया जा सकता। हर एक टाइम पे जो यूटिलिटी हमें मिलती है वो अलग-अलग मिलती है, ठीक है। जैसे, अम, यूटिलिटी एनालिसिस बेस है मार्जिनल यूटिलिटी के टॉपिक पर, कॉन्सेप्ट पर। मार्जिनल यूटिलिटी है जो only those commodities can be ascertain which are divisible, जो कि डिविजिबल है सिर्फ हम जो जैसे एक कमोडिटी को लेने से हमें इतने यूटिल्स मिले, दूसरा कप ऑफ आइसक्रीम खाने से हमें इतने यूटिल्स मिले, तीसरा कप ऑफ आइसक्रीम खाने से हमें इतने यूटिल्स मिले, ये डिविजिबल है, हम इसमें मेजर कर सकते हैं। लेकिन अगर हम कमोडिटीज उसकी बात करें जो कि डिविजिबल नहीं है, उसका क्या, वन परचेजेस, वन मतलब एक पर्सन परचेज कर रहा है single unit of such a commodity. जैसे टीवी सेट तो उन्होंने एक ही लेना है ना, बार बार अलग अलग टीवी तो ले नहीं सकते। रेफ्रिजरेटर एक है उनके पास, MU of the second unit of such a commodity will be very little. जो मार्जिनल यूटिलिटी है दूसरे प्रोडक्ट की वो कम है, ठीक है। अब इसको हम डाइवर्सिफाई भी नहीं कर सकते। अब इसकी कैसे आप यूटिलिटी निकालोगे टीवी सेट की, रेफ्रिजरेटर की? अगर prices of commodity depends upon the MU, then the prices of the second unit of the above commodities should be very little. तो सेकेंड यूनिट की बात कर रहे हैं, अगर हम इन चीज़ों की बात कर रहे हैं, टीवी और रेफ्रिजरेटर की अगर हम बात कर रहे हैं, तो इन कमोडिटीज अगर जो चीज़ों के प्राइसेस है एमयू के ऊपर डिपेंड करते हैं, तो हमें जो इनसे यूटिलिटी मिलती है वो कम है, तो प्राइसेस कम नहीं है, तो प्राइसेस भी कम होने चाहिए। लेकिन रियल लाइफ में इनके प्राइसेस कम नहीं है, इनके प्राइसेस तो बहुत ज़्यादा है टीवी और रेफ्रिजरेटर के, ठीक है। तो ये चीज़ कह रहे हैं कि जो यूटिलिटी है हर एक कंडीशंस में एस्टिमेट नहीं किया जा सकता। टीवी से आपको कितनी यूटिलिटी मिल रही है टीवी देखकर, उसको कैसे यूटिल्स में आप मेजर करोगे? It's not possible. Unrealistic assumptions है इनकी। ये लॉ जो है वो बेस है मैनी अनरियलिस्टिक अजम्पशंस के ऊपर, जैसे taste, habit change, habits, fashion, income, ये सारी इन्होंने कांस्टेंट रखी है। लेकिन क्या रियल लाइफ में कभी ये चेंज नहीं होते? बंदे की हैबिट चेंज नहीं होती, टेस्ट चेंज नहीं होता, ट्रेंड चलता है, ट्रेंड को लोग फॉलो करते हैं। आज जो चीज़ ट्रेंड में है वो कल को नहीं भी है, तो टेस्ट चेंज नहीं हो रहा लोगों का। ये अनरियलिस्टिक अजम्पशंस है जो कि इम्पॉसिबल है। So this was all about your LawofDMU. बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये। अ, मैंने अपनी ओर से बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में इसको समझाने की कोशिश की है। I hope आपको क्लास अच्छी लगी होगी। लगती है तो इसको शेयर ज़रूर कीजिए, हमें मोटिवेट ज़रूर कीजिए, सपोर्ट करते रहिए हमें। Thank you so much students. Subscribe जरूर कीजिए चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट क्लास में लॉ ऑफ इक्विमार्जिनल यूटिलिटी में। Thank you.